हेलो दोस्तों, आज से मैं एक नई सीरीज़ शुरू कर रहा हूँ जो astrology या ज्योतिष के बेसिक समझने के बारे में है, क्योंकि मुझे बहुत जातकों के फ़ोन आए, बहुत दर्शकों ने मैसेज किया, जैसे कि हमारी राशि क्या है, हमारी लगन राशि क्या है, हमारी सूर्य राशि क्या है, हमारी चंद्र राशि क्या है। तो ये सब जो प्रश्न आए उनसे हमको लगा कि एक छोटा सा सीरीज़ हम ज्योतिष के बेसिक के बारे में बता दें। उसी तरह से काफ़ी लोगों को डाउट होता है कि उच्च ग्रह कौन सा होता है, नीच ग्रह कौन सा होता है, वक्री ग्रह क्या होता है, या फिर लोग बड़ी-बड़ी टर्म्स सुनते हैं जैसे कि आत्मा कारक ग्रह, अमत्या कारक ग्रह या कालसर्प दोष और साढ़े साती, और ये सब चीज़ें हम लोग सुनते हैं जिससे हमारे मन के अंदर थोड़ा सा एक तो डर बैठ जाता है और दूसरी चीज़ हमें लगता है ये सब सुनने के बाद कि ज्योतिष एक बहुत ही मुश्किल सीखने वाली चीज़ है, बहुत मुश्किल से हम इस चीज़ को सीखेंगे। तो यहाँ मैं आपको बताना चाहता हूँ कि ज्योतिष सीखना, सीखने में समय लगता है क्योंकि ये बहुत ही बड़ा सब्जेक्ट है, काफ़ी इसमें पढ़ाई करनी पड़ती है, काफ़ी किताबें पढ़नी पड़ती है। मगर जो ज्योतिष के बेसिक्स हमको आने चाहिए कि हमें कुंडली कैसे देखनी है, कुंडली में हमको क्या देखना है ताकि हम अपनी कुंडली को खुद ही समझने लग जाएं, ये बात सीखनी कोई मुश्किल काम नहीं है, यह देखना बहुत ही आसान है। तो मेरा यह प्रयत्न रहेगा अपनी इस सीरीज़ में कि मैं आपको आपकी अपनी कुंडली कैसे देखनी है इसकी जानकारी दूं। मेरी ये वाली सीरीज़ में मैं कोशिश करूंगा कि आप लोगों को कुंडली के सारे बेसिक्स, एक एक चीज़ जो हमें पता होनी चाहिए अपनी कुंडली के बारे में, वो हम देखना और समझना कैसे है इस बात को हम जान लें। जब ये आप जान लेंगे तो उसके बाद आपके लिए आगे कोई भी आप वीडियो देखते हैं, यूट्यूब पे वीडियो देखते हैं या फेसबुक इंस्टाग्राम पे आप कोई पोस्ट देखते हैं, तो उसको आपको समझना आसान हो जाएगा, क्योंकि आपको यह जानकारी मिल जाएगी कि हमारी कुंडली के बेसिक्स क्या हैं, उसमें प्लैनेट्स क्या होते हैं और उसमें हमारा लगन क्या है, लग्न राशि क्या है, चंद्र राशि क्या है। ये सब चीज़ें अगर हम बेसिक्स ये सब समझ लें तो हमारे लिए बाकी यूट्यूब चैनल्स पे या इंटरनेट पे, इंस्टाग्राम, फेसबुक, यहाँ पे जो भी जानकारी हमें उपलब्ध होती है उस जानकारी को हम लोग अपनी कुंडली के साथ कोरिलेट कर सकते हैं, उसको मैच कर सकते हैं और उससे हमें अपनी ही कुंडली समझने में बहुत ज़्यादा आसानी हो जाएगी। तो इस बात को मद्देनज़र रखते हुए मैं ये सीरीज़ को आज स्टार्ट कर रहा हूँ। मैं आपको यहाँ यह बताना चाहता हूँ कि कुंडली समझना बहुत आसान है। कुंडली समझने के लिए हमको सिर्फ तीन चीज़ें चाहिए। एक कि एक कुंडली क्या होती है, जैसे आप मेरे साइड में देख रहे हैं यहाँ पर एक कुंडली बनी हुई है। तो एक कुंडली क्या होती है और इसके अंदर में कुछ जो ये खाने बने हुए हैं ये क्या होते हैं, कुंडली के भाव क्या होते हैं या कुंडली के घर इनको बोलते हैं, तो ये घर क्या हैं, एक हमको ये बात जाननी है। दूसरी बात जो हमको जाननी है वो ये है कि कुंडली में जो ग्रह होते हैं वो ग्रह क्या होते हैं, उनका क्या पर्पस होता है, उन ग्रह, किसी भी ग्रह का कुंडली में किस जगह पर बैठना, उसका क्या मतलब है। और तीसरी चीज़ जो हमको जाननी है वो यह है कि राशि क्या होती है, जो बारह राशि होती हैं उन राशि का क्या मतलब है और उनसे हमको क्या समझ आता है। तो यही तीन चीज़ें अब हम आगे आने वाली VIDEOS में डिस्कस करेंगे। और मुझे उम्मीद है कि अगर आप मेरे VIDEOS को सीरीज़ में सीक्वेंस वाइज नंबर एक से लेके नंबर दो, फिर तीन, फिर चार, ऐसे आप मेरे VIDEOS को देखेंगे तो आपको अपनी कुंडली को समझना बहुत ही आसान हो जाएगा। मैं आपको बहुत ही सरल तरीके से, बहुत आसान तरीके से आपको ये समझाने का प्रयत्न करूँगा। इसके बाद भी यदि आपको कोई इस बारे में डाउट हो तो आप कृपया मेरे नीचे कमेंट बॉक्स में लिखिए या मेरे को व्हाट्सएप पे मैसेज कर दीजिए, मैं आपके सारे प्रश्नों का जवाब देने का उत्तर करूँगा। तो हम मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.